आगी बढ़ते और बात कर लेते जबलपूर की जहां जबलपूर में जिला प्रशासन प्राइवेट स्कूल संचालकों को लीकर लगातार एक्षर में हैं इसी कड़ी में यूनिफॉर्म मेला शुरू किया गया है जिसमें 40 नेजी स्कूलों की ड्रैस पेरेंट्स रियायती द जाले और मॉडल स्कूल की यूनिफॉर्म के स्टॉल भी लगाए गया है मेले में 17 स्टॉल लगाए गया है जिनमें मौजी ब्लीजर स्कूल बैक और उसके साथी वाटर बॉटल के लिए स्टॉल भी है मेले का मकसद उचित दाम पर स्कूल यूनिफॉर्म दिलाना है इससे पहले अप्रेल में पुस्तक बनीला लगाए गया था प्रशासन की ओर से लगाए गया यूनिफॉर्म में लेगी पेरेंट्स ने जुमकर सरहना भी की है तो देखे जबलपूर में एक सरहनी काम जिस प्रकार से स्कूल माफियाओं का आतंग देखनी को मिल रहा है और मनमानी फीस वसूली जारी है स्कूल और ड्रेस के नाम पर उसके साथी किताबों को लेकर तो तमाम जो यूनिफॉर्म है उसको लेकर लेकिन अब इस पर शिकंजा कसने के लिए कारवाई तो जबलपूर में की जा रही है लेकिन एक प्रिशंसनी पहल यहां पर की गई है जहां तमाम जो ड्रेस है उसके लिए एक मीला भी लगाए गया है कि यूनिफॉर्म में यह बहुत बढ़िया लगा हुआ कम सिकम कस्टमर्स को कोई भी दिक्कत नहीं होती यहां पर आने पे और डिस्काउंट भी बहुत अच्छा में राए ड्रेस के क्वालिटी भी अपड़िया है बाकी तो यूसफूल है सभी ची जोनों की यूनिफॉम कि यूनिफॉर्म बच्चों की मेला लगा हुआ है यह बहुत ही अच्छी पहला है सासनगी यह इसका लाव अभी जिसने ले लिया तो ठीक है लेकिन जो अब हम दो ले रहे हैं लेने आया हुए आपे तो इसका बहुत अच्छा वादा है इसमें सारे दुकांदार कि यहां इसका आंगे आपके और फायदा मिलेगा हर साल ऐसा अजिसन लगाना चाहिए गौर्मेंट की साइड से इससे कि आपको जो जो इसकोल और जो अन्य लोग इसमें करी करते हैं वो बंद हो चुकी है और मद्वरी सासन ने संग्यान में लेका पूरे पूरे जिलों में वो मिल इस तारीक तक पालकों की सुगदा के लिए ये गड़विस मिला का आजन किया जा रहा है